हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन. मैं हूं अर्पित और geography की आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत या कॉन्सेप्ट ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स। तो आइए चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत को समझने से पहले हम एक नज़र उन प्लेट्स पर डाल लेते हैं जिनकी यहाँ पर बात हो रही है। तो ये देखिए आपके सामने जो है धरती का मैप है, पृथ्वी का मैप है, और जहाँ पर पृथ्वी की जो सतह है वो कई सारे टुकड़ों में बंटी हुई है। यहाँ मैं महाद्वीप की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर स्काई ब्लू कलर के समुद्र हैं और ब्राउन कलर के महाद्वीप हैं, यानी ज़मीन है, तो उनकी बात नहीं कर रहे हैं। आप देखिए यहाँ वाइट वाइट कलर की जो है लाइंस बनी है बहुत सारे टुकड़े में, तो इसी हर टुकड़े को कहते हैं प्लेट्स। और ये प्लेट्स एक दूसरे को ढकेलती रहती हैं, एक दूसरे से टकराती रहती हैं और अपनी जगह भी थोड़ा बदलती रहती हैं बहुत धीरे धीरे। तो इन्हीं इसी से संबंधित ये सिद्धांत है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत, जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो पृथ्वी की सतह अस्थायी एवं परिवर्तनशील है, यानी हम देखते भले हैं कि हमारे जो है जो महाद्वीप हैं, महासागर हैं, सबका एक निश्चित आकार है, लेकिन ये बहुत धीरे धीरे जो है इन इनमें गति होती रहती है। जैसे कि हमारे नाखून और बाल धीरे धीरे बढ़ते रहते हैं लेकिन हमें बढ़ते दिखाई नहीं देते हैं, उसी तरह से इन प्लेट्स में भी जो है गति होती है। ये अस्थायी हैं और परिवर्तनशील है। तो पृथ्वी की सतह भी इसी वजह से अस्थायी और परिवर्तनशील है। पृथ्वी की सतह पर होने वाले परिवर्तनों के लिए अंतर्जात एवं बहिर्जात भूसंचलन को जिम्मेदार माना जाता है। सतह पर होने वाले इन परिवर्तनों को स्पष्ट करने के लिए अनेक सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया, परंतु भू आकृति विज्ञान के क्षेत्र में अंतर्जात भूसंचलन द्वारा सतह पर होने वाले परिवर्तनों से संबंधित दिए गए सिद्धांतों में प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत को सर्वाधिक मान्यता प्राप्त है। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के प्रतिपादन का श्रेय किसी एक भूगोलवेत्ता को नहीं जाता है, बल्कि यह महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, पुराचुंबकत्व अध्ययन एवं सागर नितल प्रसरण सिद्धांत का सम्मिलित रूप है। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के विकास को आइए हम एक बार देख लेते हैं। तो वर्ष 1955 में सर्वप्रथम कनाडा के भूवैज्ञानिक जे टूजो विल्सन ने प्लेट शब्द का प्रयोग किया। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में मैकेंजी, मार्गन व पार्कर पूर्व के उपलब्ध विचारों को समन्वित करके प्लेट विवर्तन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया।
प्लेट एवं प्लेट विवर्तनिकी क्या है, आइए देखते हैं। तो क्रस्ट एवं ऊपरी मेंटल की ऊपरी परत से निर्मित पाँच किलोमीटर से लेकर 200 किलोमीटर मोटाई की ठोस परत अर्थात स्थलमंडल के वृहद भाग को प्लेट कहते हैं। वस्तुतः पृथ्वी का स्थलीय दृढ़ भूखंड ही प्लेट कहलाता है। यह कई खंडों में विभाजित होती है जो महाद्वीपीय और महासागरीय क्रस्ट से निर्मित होती है। इनमें सिलिका, एल्यूमिनियम तथा मैग्नीशियम की अधिकता होती है। गौरतलब है कि ये प्लेटें स्वतंत्र रूप से पृथ्वी के दुर्बल मंडल पर विभिन्न दिशाओं में संचलन करती हैं। प्लेटों के एक दूसरे के सापेक्ष होने वाले संचलन के परिणाम स्वरूप पृथ्वी की सतह पर होने वाले परिवर्तन के अध्ययन को प्लेट विवर्तनिकी कहते हैं। प्लेट के संचरण का कारण क्या है, आइए देखते हैं। तो मुख्यतः संवहन तरंग, कटक दबाव एवं स्लैब खिंचाव को सम्मिलित रूप से प्लेट संचलन के लिए उत्तरदायी माना जाता है, जिसमें संवहन तरंगों का योगदान सर्वाधिक होता है। ध्यातव्य है कि संवहन तरंगों की उत्पत्ति तापमान में वृद्धि एवं दाब में कमी के कारण गर्म गलित पदार्थ अर्थात मैग्मा के प्रभाव से होती है। तो प्लेट के संचलन के प्रकार हम देख लेते हैं। प्लेटों के संचलन तीन प्रकार से होता है। इसमें से पहला है अपसारी संचलन। जब दो प्लेटें एक दूसरे की विपरीत दिशा में गमन करती हैं तो उसे अपसारी संचलन कहा जाता है। अपसारी प्लेट किनारों पर नए क्रस्ट का निर्माण होने के कारण इन्हें रचनात्मक सीमा तथा सीमांत भी कहते हैं। विश्व के अधिकांश सीमांत तथा अपसारी सीमा मध्य महासागरीय कटकों के सहारे हैं। इसका सर्वोत्तम उदाहरण मध्य अटलांटिक कटक है। अभिसारी संचलन, इसमें दो प्लेटें एक दूसरे की ओर गति करती हैं। यहाँ पर भारी एवं तेज गति वाली प्लेट का हल्की एवं कम गति वाली प्लेट के नीचे क्षेपण होता है। क्षेपण के कारण यहाँ क्षेपित सीमांत का क्षय होता है। इसके फलस्वरूप इसे विनाशात्मक सीमा एवं सीमांत भी कहते हैं। अभिसारी सीमा पर जब कोई भी प्लेट गहराई में क्षेपित होती है तो वहाँ ज्वालामुखी पर्वतों के स्थान पर वलित पर्वत का निर्माण होता है। हिमालय पर्वत का निर्माण अभिसारी प्लेट सीमा पर ही हुआ है। अभिसारी प्लेट संचलन तीन प्रकार का होता है। देखिए, हिमालय पर्वत जो था, यहाँ पर पहले टेथिस नाम का एक समुद्र था, लेकिन जो भारत का ये जो दक्षिणी हिस्सा है या जो विंध्य पर्वत और उसके नीचे का हिस्सा है, ये आकर एशिया का जो बाकी चाइना वाला पोर्शन है या तिब्बत का है, वहाँ पर आकर ये टकराया और इन्हीं के टकराने की वजह से जो है ये हिमालय पर्वत का निर्माण यहाँ पर हुआ है। तो हिमालय पर्वत का निर्माण अभिसारी प्लेट सीमा पर ही हुआ है। ये भारत के सबसे नए पर्वत हैं या दुनिया के ही समझिए कि सबसे नए पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है हिमालय पर्वत।
अभिसारी प्लेट संचलन तीन प्रकार से होता है। पहला कौन सा है? महाद्वीपीय महासागरीय संचलन। दूसरा है महाद्वीपीय और महाद्वीपीय संचलन, और तीसरा है महासागरीय और महासागरीय संचलन। यानी जिस तरह की प्लेटें आपस में टकराती हैं या एक दूसरे के साथ इन्वॉल्व होती हैं, उसी आधार पर नाम रखा गया है। समानांतर प्लेट संचलन या संरक्षी प्लेट सीमा तथा सीमांत, तो इसको देखते हैं जरा। जब प्लेटें एक दूसरे के समानांतर गति करती हैं, जिससे ना तो किसी प्रकार की परपटी का निर्माण होता है ना विनाश होता है, समानांतर प्लेट संचलन या संरक्षी प्लेट सीमांत कहलाता है। यानी इनमें न किसी तरीके का निर्माण होता है और ना ही विनाश होता है। संरक्षी प्लेट सीमा पर बहुत अधिक भूकंप आते हैं। प्लेट विवर्तनिकी के आधार पर भूकंप, ज्वालामुखी एवं पर्वत निर्माण की प्रक्रिया की व्याख्या की जा सकती है। देखिए, जहां पर ये सिंपल सी बात है कि जहां ये प्लेटें, दो प्लेटें एक दूसरे से टकराती हैं या एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, तो वहाँ पर अक्सर भूकंप आते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हिमालय पर्वत का निर्माण दो प्लेटों के टकराने की वजह से हुआ है, तो यही वजह है कि आप देखेंगे कि नेपाल और भारत के कश्मीर से लेके इधर उत्तराखंड तक और दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों में ये बहुत ही भूख, भारत में सबसे ज़्यादा भूकंप इन्हीं जगहों पर आते हैं। और इसकी वजह यही है कि यहाँ पर दो प्लेटें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और ये प्लेटें ऊपर पाकिस्तान और आगे अफगानिस्तान तक गई हुई हैं, तो इन क्षेत्रों में भी काफ़ी भूकंप आते हैं। तो आइए चलिए आगे देखते हैं। तो संरक्षित प्लेट सीमा में बहुत अधिक भूकंप आते हैं, ये आप जान चुके हैं। और प्लेट विवर्तनिकी के आधार पर भूकंप, ज्वालामुखी और पर्वत निर्माण की प्रक्रिया की व्याख्या भी की जा सकती है, जो थोड़ा सा मैंने आपको बताने की कोशिश की। भूपटल और उसके नीचे की अनुपटल जो सम्मिलित रूप से स्थल मंडल कहलाते हैं, आंतरिक रूप से दृढ़ प्लेट का बना हुआ माना गया है। अब तक छह प्रमुख तथा छह लघु प्लेट निर्धारण किया गया है। यानी जो प्लेटें हैं, अब मैंने आपको जो डायग्राम में इस वीडियो के शुरुआत में दिखाया था कि पृथ्वी पर बहुत सारी प्लेटें भी बनी हुई हैं, तो इनमें अभी तक छः प्रमुख और छः लघु प्लेटों का निर्धारण किया गया है, जो निम्न प्रकार हैं। तो पहले हम बड़ी वाली प्लेट देख लेते हैं। तो ये है यूरेशियन प्लेट, दूसरी है इंडियन प्लेट, तीसरी है अफ्रीकन प्लेट, फिर अमेरिकी प्लेट, पैसिफिक प्लेट और अंटार्कटिक प्लेट। और देखिए कि जो छोटे प्लेट हैं वो कौन है? Arabian plate, Caribbean plate, Scotia plate, Nazca plate, Cocos plate और फिलीपींस प्लेट। इसके अतिरिक्त कई अन्य प्लेटों का भी पता चला है, तो लेकिन ये उतनी महत्वपूर्ण नहीं है। अब आप एक बार फिर से इस डायग्राम को देखिए, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैप में ये जो इंडिया है, इंडियन प्लेट आपको दिखाई दे रही होगी नक्शे में, जहाँ पर भारत है वहाँ पर उसी इसी प्लेट को इंडियन प्लेट कहते हैं।
आप अगर आपको नहीं दिख रहा है तो ये आपको अफ्रीका दिख रहा होगा। अफ्रीका से पूरब की ओर यानी अपने दाएं हाथ दाएं हाथ की ओर आगे बढ़ेंगे तो आपको इंडियन प्लेट दिखाई दे जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि ये जो इंडियन प्लेट है ये यूरेशियन प्लेट से सबसे बड़े साइज़ की प्लेटों में ये यूरेशियन प्लेट ही है, तो उससे ये टकरा रही है और इसी वजह से इसी क्षेत्र में जहां ये दोनों प्लेटें एक दूसरे से टकराई हुई हैं या एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, यहीं पर हिमालय पर्वत बना है। और ये बहुत ही जो है भूकंप आने वाली जगह है। जहाँ जहाँ भी ये प्लेटें एक दूसरे से छू रही हैं पूरी दुनिया के ही मैप में, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भूकंप आते हैं। तो दोस्तों ये था प्लेट विवर्तन के सिद्धांत। उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा और आज के लिए बस इतना ही। Thank you.